हेलो नमस्कार, थर्टी मिनट जीएस में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक छोटा सा टॉपिक है आपके सिलेबस में, मानव वन्यजीव संघर्ष रिपोर्ट। तो ये छोटा सा टॉपिक हम कवर करेंगे दो से तीन मिनट में बस, लेकिन इससे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो सबसे पहले तो एक ऐसे ही जनरल चर्चा कर लेते हैं कि मानव वन्यजीव संघर्ष हो क्यों रहा है। सीधी सी बात है, हम आ, आ, कटाई के लिए वनों में गए, खनन के लिए वनों में गए, कुल मिला के जो मूल आवास था वन्य जीवों का उसमें मनुष्यों ने अतिक्रमण करना शुरू कर दिया। अब जंगल सिकुड़ते गए, हाथियों के लिए या बाघों के लिए या अन्य जीवों के लिए या तेंदुओं के लिए। आपने बहुत न्यूज़ सुनी होगी, तेंदुआ निकल आया शहरी क्षेत्र में, शेर आ गए शहरी क्षेत्र में, हाथी आ गए शहर, तो उनके लिए जगह हमने छोड़ दी, मतलब जगह उनकी अतिक्रमण अतिक्रमण में अधिग्रहण कर ली या खनन में इंगेज कर ली, तो वो अपने मूल स्थानों से भागने के लिए मजबूर हो गए। वो उन जगह पर जाने के लिए, आबादी की ओर जाने के लिए मजबूर हो गए। उसके अलावा वो भोजन की तलाश में भी वहाँ जाने के लिए मजबूर हो गए। जब एरिया आप छोटा कर देंगे तो अपने आप, जब संख्या उतनी है और एरिया छोटा होगा तो भी वो बाहर की तरफ भागेंगे, शहर की तरफ भागेंगे। इसके अलावा जब हम उनके क्षेत्र में घुसेंगे तो भी संघर्ष होगा, वो वो मतलब जीव हमारे यहाँ होंगे तो भी संघर्ष होगा, हमला करेंगे मनुष्यों पर, मनुष्य कहेंगे उनको मार डालो, है ना, या हम गए बोले जंगल में गए बोले जीव मिले तो मार डालो, या शिकार के लिए कोई कई तरह की औषधियों के लिए आदि के लिए भी इनका हत्या और दोहन और ट्रॉफियाँ वगैरह इनकी बना के भेजी जाती हैं व्यापार के लिए। कई तरीके से वन्य जीवों के साथ दुर्व्यवहार होता रहा है। तो इस तरह से मनुष्य और वन्य जीवों के बीच में संघर्ष पहले भी होता है, आगे भी होता है। तो इस पर एक रिपोर्ट आई थी, तो इस पे जो क्वेश्चन बनेगा वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। सबसे पहले यही पूछ लेंगे और शायद यही क्वेश्चन बनेगा कि मानव और वन्यजीव संघर्ष रिपोर्ट जारी कौन करता है, तो W W F, W W F वो कुश्ती वाला नहीं, और UNEP के द्वारा, यानी कि विश्व वन्यजीव कोष और संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की ये संयुक्त रिपोर्ट होती है WWF और UNEP की। WWF का फुल फॉर्म आ सकता है तो World Wide Fund for Nature, यानी कि विश्व वन्यजीव कोष, ये है WWF, और UNEP संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, यानी कि यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम। और इन्होंने जो लेटेस्ट रिपोर्ट प्रकाशित की है उसमें रिपोर्ट का नाम है a future for all, a need for human wildlife coexistence, यानी कि ह्यूमन वाइल्ड लाइफ के एक साथ रहने की प्रवृत्ति होनी चाहिए। किसके लिए? फ्यूचर फॉर ऑल, सभी के भविष्य इसमें ही सुरक्षित है। इस रिपोर्ट में क्या कहा गया उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। ये आपको रिपोर्ट का नाम भी याद रख लेना है, future for all a need for human wildlife coexistence. ठीक है, तो इस रिपोर्ट में कहा गया कि मानव वन्यजीव संघर्ष से दुनिया की 75% वाइल्ड कैट्स, वाइल्ड कैट्स मतलब जंगली बिल्ली, सिर्फ बिल्ली नहीं होती, बिग कैट्स आती हैं जैसे तेंदुआ, चीता, ये भी वाइल्ड कैट्स में आती हैं। तो मानव वन्यजीव संघर्ष से दुनिया की 75% वाइल्ड कैट्स की मौतें हुई हैं। बाकी मौतें नेचुरल थी या कई अन्य प्राकृतिक और भी कारण हो सकते हैं, लेकिन मानव यानी कि मनुष्य से आमना सामना होने से 75% वाइल्ड कैट्स की मौतें हुई हैं दुनिया में। दूसरा, इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है, इसके अलावा मानव वन्यजीव संघर्ष में कौन-कौन इंडेंजर्ड हैं? ध्रुवीय भालू, भूमध्य सागरीय मॉन्क ईल, एक ही नाम है भूमध्य सागरीय मॉन्क ईल, और हाथी जैसे बड़े शाकाहारी जीव भी शामिल हैं। और इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है, ये रिपोर्ट इसलिए इम्पोर्टेंट है कि 1970 के बाद वैश्विक वन्यजीव की आबादी में 68% तक गिरावट आ गई। 68% नहीं रह गई, 68% तक गिरावट आ गई। यानी कि अगर संख्या 100 होगी तो कितनी बची? 32 ही बचे, 32% बचे, 68% गिरावट आ गई। दूसरा, अब बात करें सोनित, एक मिनट, भारतीय परिप्रेक्ष्य में, इस रिपोर्ट में भारतीय परिप्रेक्ष्य में भी कुछ बातें कही गई हैं, उसकी बात कर लेते हैं। तो इसमें कहा गया है कि 2014-15 से, सन याद रखना, 2018-19 के बीच 500 से अधिक हाथियों की मौत हो गई, इस रिपोर्ट में ये कहा गया है। और इनमें 500 में से अधिकतर मौतें Human Wildlife Conflict यानी कि हाथी और मनुष्य के आमना सामना या टकराव की स्थिति से हुई हैं। और हाथियों के द्वारा 2361 लोग मारे गए। हाथियों के द्वारा किस साल में? 2014-15 से 18-19 के बीच में 2361 लोग मारे गए और इसमें 500 से अधिक हाथी मारे गए। हाथियों के रिलेटेड वीडियो मैंने पहले ही डाल रखा है, आप चेक कर सकते हैं। और इसमें यह कहा गया है, इसी रिपोर्ट में कहा गया भारतीय परिप्रेक्ष्य में कि Human Wildlife Conflict से भारत सबसे ज़्यादा प्रभावित है। अब कहेंगे आप भारत ही क्यों प्रभावित है? क्योंकि दुनिया में सबसे ज़्यादा जो वन्य जीव हैं, खासतौर से वाइल्ड कैट्स और एलिफेंट्स हैं, ये सब भारत में या फिर एशियाई क्षेत्र में यानी कि दक्षिण पूर्वी एशिया में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, उनमें भी भारत में, तो भारत इसलिए सबसे ज़्यादा प्रभावित है। और एक रिपोर्ट में और चीज़ मेंशन की गई है कि हाथी जैसे जीव 3 से 4% ही अपने मूल आवास में रहते हैं। मूल आवास में रहते हैं का मतलब होता है जहाँ पर हाथी रहते रहा करते थे पहले, यानी कि जंगलों में, तो 3 से 4% ही जंगलों में रहते हैं, बाकी कई चिड़ियाघर में हैं, कई अलग तरह से एलिफेंट रिजर्व बनाए गए हैं, वहाँ पर रह रहे हैं। मूल आवास में मात्र तीन से चार परसेंट एलिफेंट ही मूल आवास में रहते हैं। इसके अलावा एक इससे बहुत फेमस मॉडल है, दूसरा क्वेश्चन बनने की संभावना ये है सोनितपुर मॉडल। तो सबसे पहले पूछ लेते हैं सोनितपुर है कहाँ, तो सोनितपुर है असम में। और सोनितपुर में ये हुआ कि हाथियों ने मनुष्यों की कृषि पर अटैक करते थे, मनुष्यों की खेती का नुकसान करते थे, खास तौर से चावल की खेती का, और उन्हें उजाड़ फेंकते थे और उनके बागानों का भी नुकसान किया करते थे। इसके बाद सोनित, और फिर क्या होता था, अब हाथी आएगा अटैक करेगा तो क्या होगा, लोग हाथियों पे हमला करेंगे, हाथी लोगों पर कई लोग मारे जा रहे हैं, कहीं हाथी मारे। तो सोनितपुर मॉडल में क्या होता है कि विभिन्न समुदाय के सदस्यों को राज्य वन विभाग से जोड़ा गया, उनको समझाया गया और इन लोगों को हाथी को फसलों से सुरक्षित रूप से दूर भगाने का प्रशिक्षण दिया गया। यानी कि सांप मरे और लाठी भी ना टूटे, हाथी भी भाग जाए, हाथियों को भी नुकसान ना हो और फसल को नुकसान नहीं। भाई फसल को नुकसान हो जाए तो किसान कहाँ जाएगा, वो भी तो मर जाएगा, और या फिर हाथी ने अटैक कर दिया तो मनुष्य मर जाएगा, और मनुष्य अटैक करता है तो हाथी मान लो घायल भी हो गया तो बाद में मर सकता है। तो इस तरह से ऐसा उन्हें सुरक्षित रूप से दूर भगाने का प्रशिक्षण दिया गया। उदाहरण के तौर पर गैर घातक बिजली की बाड़, बहुत हल्के करंट वाली बिजली की बाड़ लगाने को बोला गया। बहुत हल्का करंट रहता है, बारह वोल्ट का, हाथी को लगा तो हाथी वहाँ से निकल जाते हैं। इसके अलावा एक और प्रशिक्षण दिया गया, हाथियों को क्या है कि जो मधुमक्खियाँ हैं उनकी आवाज़ से बहुत ही नफरत है, तो इनको कहा गया कि आप मधुमक्खी पालन कीजिए अपने खेत की बाउंड्री के चारों तरफ। तो जहाँ पर मधुमक्खी पालन होगा वहाँ पर हाथी दूर अपने आप दूर से ही निकल लेते हैं कि भाई यहाँ नहीं जाना, यहाँ रिस्क है। तो ये छोटा सा टॉपिक था मानव वन्यजीव संघर्ष रिपोर्ट। इससे जो मैक्सिमम क्वेश्चन बनते हैं, एक ये बनता है कि ये रिपोर्ट जारी कौन करता है, तो W W F and U N E P, यानी कि विश्व वन्यजीव कोष और संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। रिपोर्ट का नाम है future for all a need for human wildlife conflict. India, India के परिप्रेक्ष्य में क्या कहा गया कि 2014-15 से 18-19 के बीच 500 से अधिक हाथियों की मौतें हो गई और हाथियों द्वारा तेईस सौ इकसठ लोग मारे गए। इसके अलावा भारत को सबसे ज़्यादा प्रभावित बताया गया और हाथी जैसे जीव तीन से चार परसेंट ही अपने मूल आवास में रहते हैं। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि मानव वन्यजीव संघर्ष से दुनिया की पचहत्तर परसेंट वाइल्ड कैट्स की मौतें हो गई थी। इसके अलावा ध्रुवीय भालू, भूमध्यसागरीय मॉन्क ईल और हाथी जैसे जीवों को भी इस रिपोर्ट में बताया गया कि इनकी भी संख्या घटती जा रही है। और इसमें कहा गया कि 1970 के बाद वैश्विक वन्यजीव आबादी में अड़सठ परसेंट तक गिरावट हो गई। और सोनितपुर मॉडल यानी कि असम में जो सोनितपुर है उसकी बात की गई है, जिसमें लोगों को हाथियों से सुरक्षित रूप से अपनी फसलों से दूर भगाने के तरीके बताए गए, जिसमें एक कम खतरनाक यानी कि कम करंट वाली बाढ़, बाढ़ मतलब जो चारों ओर घेरा जाता है वो, और इसके साथ साथ उन्हें बताया गया कि अगर इनके आसपास आप मधुमक्खियाँ रखेंगे, मधुमक्खी पालन करेंगे तो उनकी आवाज़ से हाथी नहीं आते। यही था, बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।